हमारे चैनल career point nawada को लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हमारे द्वारा दिए गए सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।
मैं JAY SHANKAR JHA आप सभी को अपने YouTube channel career point nawada में स्वागत करता हूं। अभी लगातार आईकॉम सेकेंड ईयर के लिए मैं एक ही chapter reconstitution of partnership change in profit-sharing ratio से लगातार एक ही चैप्टर के ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ, step by step, topic by topic, जिससे किसी भी टॉपिक में कोई प्रॉब्लम ना हो और कोई टॉपिक छूटे ना। तो एक ही चैप्टर से लगातार वीडियो बना रहा हूँ। अलग-अलग चैप्टर से एक दो वीडियो बनाने से कोई फ़ायदा उस प्रकार का होता नहीं, इसीलिए एक ही चैप्टर से लगातार वीडियो बना रहा हूँ। इससे पहले पांच वीडियो इस चैप्टर से बनाया गया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो पहले वो पांचों वीडियो देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो डॉक्टर एस के सिंह के बुक से एक से लेकर पाँच तक का क्वेश्चन सॉल्व हो गया था। अब नेक्स्ट टॉपिक है संचित लाभों एवं संचयों के वितरण का लेखांकन, यानी कि accounting for distribution of accumulated profit and reserve. तो संचित लाभ और संचय के वितरण का लेखांकन के लिए दो केस होता है, दो स्थिति में इसका लेखांकन होता है। तो केस वन का डिस्कस हम कर चुके हैं पिछले वीडियो में, वहाँ पे जर्नल एंट्री क्या करना है, किस प्रकार से करना है, सारा डिस्कस किया गया है। तो आप अगर पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लें। आज मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहा हूँ। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, जो अ और ब यानी कि ए और बी एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभों को तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटते हैं। उन्होंने लाभ हानियों को समान रूप से बांटने का निर्णय किया। लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन की तिथि को लाभ हानि खाता में चालीस हजार का डेबिट शेष और दस हजार का सामान्य संचय था। लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन के पूर्व लाभ हानि खाता के शेष एवं सामान्य संचय के वितरण हेतु आवश्यक जर्नल प्रविष्टि कीजिए। देखिए तो एक बार थोड़ा रिवीजन करा दूं थ्योरी पे को। तो संचय और लाभ हानि के वितरण के लिए दो स्थितियां होती है। एक स्थिति होता है जिसमें हम लाभ को, लाभ और संचय को वर्तमान साझेदार या पुराने साझेदारों के बीच में पुराने अनुपात में बांट दिया जाता है, और एक होता है यानी <clears throat> एक होता है जिसमें इस अकाउंट को क्लोज नहीं किया जाता है। और प्रथम स्थिति में केस फर्स्ट में जो लाभ हानि खाता है और सामान्य संचय खाता, इन दोनों खाता को बंद कर दिया जाता है। केस फर्स्ट में क्या किया जाता है तो इन दोनों खातों को बंद कर दिया जाता है। और केस टू में क्या किया जाता है तो एडजस्टमेंट किया जाता है, यानी कि इन खातों को कंटिन्यू ही रखा जाता है, बंद नहीं किया जाता है।
तो यह कोई इस क्वेश्चन में कह रहा है जो परिवर्तन के पूर्व लाभ हानि खाता के शेष एवं सामान्य संचय के वितरण हेतु, यानी कि बांट देना, यानी कि इस अकाउंट को क्लोज कर देना है, इसके लिए जर्नल प्रविष्टि करना है। तो आइए देखते हैं क्या होगा जर्नल प्रविष्टि। आइए जर्नल एंट्री करके दिखाते हैं। Journal entries question number six, date, particulars, L F, amount, debit, amount, credit. अब देखिए एक, एक चालीस हजार रुपया का लाभ हानि खाता का डेबिट शेष है, चालीस हजार रुपया का लाभ हानि खाता का डेबिट शेष है। आइए दिखाते हैं क्वेश्चन में। लाभ हानि खाता में चालीस हजार का डेबिट शेष, चालीस हजार का डेबिट शेष, डेबिट शेष का अर्थ होता है लॉस, और दस हजार का सामान्य संचय, सामान्य संचय प्रॉफिट ही होता है, और ये लाभ हानि खाता में चालीस हजार का क्या दिया हुआ है, डेबिट शेष। इसके लिए क्या जनरल प्रविष्टि होता है ये देखते हैं। तो लाभ हानि खाता के डेबिट शेष के दशा में पार्टनर्स कैपिटल क्या हो जाएगा, डेबिट। तो पार्टनर यहाँ पे है ए और बी, तो हो जाएगा A's capital account debit, B's capital account debit to profit and loss account. कितना है, चालीस हजार। चालीस हजार को ए और बी के बीच में तीन अनुपात दो के अनुपात में बांट देना है। तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटेंगे तो हो जाएगा तीन दो पाँच अट्ठे चालीस, आठ त्रिक चौबीस हजार, आठ दूनी सोलह हजार। बीइंग हो जाएगा अनडिस्ट्रीब्यूटेड पी एल, या पी एल लिख सकते हैं, या तो पी एल की जगह पे डायरेक्ट हम लॉस लिख सकते हैं। Loss, undistributed loss transfer to old partners capital account in old ratio three is to two. ये हो गया। बीइंग कोई देखेगा नरेशन तो उसे क्वेश्चन देखने की आवश्यकता नहीं होगा, क्योंकि समझ आएगा जो क्या है अनडिस्ट्रीब्यूटेड यानी कि अवितरित लॉस को ट्रांसफ़र किया है ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, किस रेशियो में, तीन अनुपात दो के अनुपात में। सेकेंड एंट्री है जनरल रिजर्व, सामान्य संचय दस हज़ार का। तो सामान्य संचय के लिए हमेशा एंट्री होगा general reserve account D R to partners capital, यानी कि ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, यानी कि A's capital account, A's capital account to B's capital account कितना है दस हज़ार। दस हज़ार को भी तीन अनुपात दो के अनुपात में बांट देना, यानी कि तीन दो पाँच, पाँच दूनी दस, द्वितीय छः हज़ार ए के अकाउंट में और चार हज़ार बी के अकाउंट में। टोटल जर्नल हो जाएगा चौबीस सोलह चालीस दस पचास हज़ार, और ये भी हो जाएगा पचास हज़ार। बीइंग इसका हो जाएगा general reserve transfer to general reserve transferred to transfer to partners capital account in old ratio. हो गया क्वेश्चन नंबर छः कंप्लीट हो गया। पीएल में लॉस दिया हुआ था इसलिए हो गया partners capital account D R to PL account, चालीस हज़ार को तीन दो के अनुपात में बांट दिए। जनरल रिजर्व के लिए general reserve account D R to old partners capital account दस हज़ार था, ए और बी में तीन अनुपात दो के अनुपात में बांट दिए। सिक्स क्वेश्चन कंप्लीट। आइए अगला क्वेश्चन सातवां देखते हैं। सातवां प्रश्न है, धोनी एवं पठान एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभों को पाँच अनुपात तीन के अनुपात में बांटते हैं। उन्होंने अपने लाभ विभाजन अनुपात को तीन अनुपात पाँच में परिवर्तित करने का निर्णय किया। पाँच अनुपात तीन के अनुपात में लाभ हानि बांटते थे, अब उन्होंने निर्णय लिया कि लाभ हानि को तीन अनुपात पाँच में बांटेंगे। तो लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन होता है, इस स्थिति में साझेदारी फर्म का पुनर्गठन होता है। तो ठीक है, आगे देखते हैं। लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन की तिथि को लाभ हानि खाते में पचास हजार का जमा शेष था। देखिए लाभ हानि खाता में पचास हजार का जमा शेष था। इससे पिछले वीडियो में, इससे पिछले क्वेश्चन में यानी कि सिक्स्थ क्वेश्चन में पचास हजार का नाम शेष था, इसमें है पचास हजार का जमा शेष। तो एंट्री ठीक उसका अपोजिट होगा, यानी कि इसके लिए हमें एंट्री करना पड़ेगा। मैं बत क्वेश्चन बता देता हूँ, आप खुद बनाइएगा।
इस क्वेश्चन को सिर्फ डिस्कस करके समझा के छोड़ देता हूँ। तो पचास हज़ार का जमा शेष था, इसके लिए इस, इसके लिए एंट्री होगा profit and loss account D R, profit and loss account D R to partners capital account. तो पार्टनर है धोनी और Pathan, to Dhoni's capital account और टू पठान्स कैपिटल अकाउंट, यानी कि पचास हज़ार को तीन अनुपात पाँच में बांट देना है। तो तीन अनुपात पाँच में अगर बांटेंगे तीन पाँच हो जाएगा आठ, आठ से भाग देंगे पचास हज़ार में और तीन से कर देंगे गुना, तो हो जाएगा इकतीस हज़ार दो सौ पचास धोनी के खाते में। और सॉरी इस तीन से नहीं गुना करना था, पाँच से गुना करना था, तो इकतीस हज़ार इकतीस हज़ार दो सौ पचास हो जाएगा धोनी के अकाउंट में और अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास आ जाएगा पठान के अकाउंट में। तो इसके लिए तो जनरल प्रविष्टि हो गया। अगला आगे देखते हैं, चौबीस हज़ार का सामान संचय था। सामान संचय के लिए तो एंट्री एक ही होता है क्योंकि यह हमेशा प्रॉफिट ही होगा। जनरल रिजर्व अकाउंट या to Dhoni capital account to Pathan capital account, चौबीस हज़ार को पाँच तीन में बांटना, पाँच तीन आठ, आठ त्रिक चौबीस, पाँच तिया पंद्रह हज़ार और तीन तिया नौ हज़ार। तो धोनी के खाते में पंद्रह हज़ार और पठान के खाते में नौ हज़ार। लाभ अनुपात में परिवर्तन के पहले लाभ हानि खाते के शेष एवं सामान संचय के वितरण हेतु आवश्यक अनुप्रविष्टि करने के लिए कह रहा है। तो दोनों एंट्री बता ही दिया, खुद से आप एंट्री कर लीजिएगा। अब मैं नेक्स्ट टॉपिक देखता हूँ। नेक्स्ट टॉपिक है सामान्य संचय खाते को बंद नहीं किया जाना। सामान्य संचय खाते को बंद नहीं किया जाना, यानी कि not to close the general reserve account. इससे पहले के दोनों प्रश्न में जो भी लाभ हानि खाता था या सामान्य संचय खाता था उसको बंद कर देते थे, उसके सारे अमाउंट को पार्टनर्स कैपिटल में बांट के उस अकाउंट को क्लोज कर दिया जाता। लेकिन अब आगे है not to close the general reserve account, यानी कि केस टू यहाँ से स्टार्ट होता है। तो आइए सबसे पहले केस टू के थ्योरी को डिस्कस करते हैं। आइए देखते हैं case second, not to close PL and reserve account, यानी कि लाभ हानि खाता को, लाभ हानि खाता को और रिजर्व अकाउंट को नहीं बंद करना। इस स्थिति में क्या किया जाता है, देखिए होता क्या है, तो यह निर्भर करता है पार्टनर्स एग्रीमेंट के ऊपर में। पार्टनर्स एग्रीमेंट क्या है, यानी कि साझेदारों के बीच समझौता क्या है। अगर साझेदारी फर्म का पुनर्गठन होता है, इस स्थिति में पहले पहले का जो लाभ हानि होता है या संचित होता है उसे किस प्रकार से बांटने का निर्णय किया गया। अगर partnership एग्रीमेंट में अगर यह निर्णय लिया गया हो कि जो संचित लाभ और हानि को बंद कर दिया जाएगा, उस खाते को क्लोज कर दिया जाएगा, तो इस स्थिति में उस अकाउंट को क्लोज कर दिया जाता है। अगर साझेदारों के बीच यह समझौता होता है कि जो लाभ हानि खाता को और संचित खाता को बंद नहीं करना है, यानी कि उस अकाउंट को बनाए रखना है, ख़त्म नहीं करना है, उसी अकाउंट को कंटिन्यू करना है, तो इस स्थिति में क्या किया जाता है, तो साझेदार के पूंजी खाते या चालू खाते के माध्यम से समायोजन किया जाता है। साझेदार के पूंजी खाते और चालू खाते के माध्यम से क्षतिपूर्ति का क्या किया जाता है, समायोजन किया जाता है। यानी कि जिस साझेदार को हानि उठाना पड़ता है उसे लाभ पाने वाले साझेदार के द्वारा क्षतिपूर्ति किया जाता है कैपिटल अकाउंट के थ्रू। तो आइए देखते हैं जो किस प्रकार यह संभव हो पाता है। तो इसके लिए लेखांकन तकनीक सबसे पहले चीज़ है, लेखांकन लेखांकन तकनीक, यानी कि हम किस प्रकार से इस क्षति इस क्षति को हम पूर्ति कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले लाभ या संचय अथवा हानि, लाभ संचय अथवा हानि का शुद्ध शुद्ध प्रभाव यानी कि नेट इफेक्ट नेट इफेक्ट ज्ञात किया जाता है। सबसे पहले सबसे पहले अगर खाता को बंद न कर, नॉट टू क्लोज, अगर खाता को बंद करने नहीं बंद करने का निर्णय अगर लेता है, यानी खाता को कंटिन्यू रखने का निर्णय होता है, तो लेखांकन तकनीक में सबसे पहला काम होता है लाभ संचय अथवा हानि, यानी कि तीनों का शुद्ध प्रभाव नेट इफेक्ट निकाला जाता है, यानी कि तीनों को एडजस्टमेंट करके एक राशि निर्धारित की जाती है। फर्स्ट काम। जो सेकंड काम होता है त्याग अनुपात अथवा लाभ हानि अनुपात का गणना किया जाता है, किया जाता है। फर्स्ट काम तो हो गया लाभ संचय अथवा नेट इफेक्ट निकालना। दूसरा काम हो गया त्याग अनुपात या लाभ हानि अनुपात का गणना करना, दूसरा काम। तीसरा काम होता है, तीसरा काम होता है लाभ प्राप्ति करने वाले साझेदार के द्वारा, लाभ प्राप्ति करने वाले साझेदार के द्वारा हानि उठाने वाले साझेदार, इसको हम त्याग करने वाले, त्याग करने वाले साझेदार भी कहते हैं। त्याग करने वाले साझे, हानि उठाने वाले साझेदार के हिस्से के बराबर लाभ या संचय, लाभ या संचय का क्षतिपूर्ति, क्षतिपूर्ति किया जाता है। लाभ प्राप्ति करने वाले साझेदार के द्वारा हानि उठाने वाले साझेदार अर्थात त्याग करने वाले साझेदार के हिस्से, यानी कि हानि उठाने वाले साझेदार का, का जो हिस्सा होगा उसके बराबर लाभ या उसके हिस्से के बराबर लाभ संचय का क्षतिपूर्ति किया जाता है। किसके द्वारा? लाभ प्राप्ति करने वाले साझेदार के द्वारा। आइए देखते हैं इसके लिए क्या प्रविष्टियां होती है। इसके लिए, इसके लिए निम्न प्रविष्टि की जाती है। देखिए, नेट इफेक्ट जो निकाला जाता है, लाभ संचय अथवा हानि का शुद्ध प्रभाव, नेट इफेक्ट जो ज्ञात किया जाता है, उसमें तो लॉस भी हो सकता है और प्रॉफिट भी हो सकता है। इसके लिए दो कंडीशन उत्पन्न हो सकता है। फर्स्ट, फॉर पॉजिटिव इफेक्ट, यानी कि net profit, positive effect, net profit. तो इसके लिए प्रविष्टि होगा, नेट प्रॉफिट होगा तो जो गेन करेगा उसका कैपिटल डेबिट हो जाए, यानी कि Gaining partners gaining partners capital या current account D R to sacri sacrificing partners capital या करंट अकाउंट, यह एंट्री होता है। अब देखिए, अगर निगेटिव इफेक्ट हो जाए, अगर निगेटिव इफेक्ट हो जाए फॉर फॉर निगेटिव इफेक्ट यानी कि नेट लॉस के दशा में, नेट लॉस के दशा में, तो इसका ठीक अपोजिट एंट्री हो जाएगा। इस एंट्री के ठीक अपोजिट यानी कि सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स कैपिटल या current account D R current account D R sacrificing partners current sacrificing partners current account D R to sacrificing partners current account D R to gaining partners capital या करंट अकाउंट बी। अगर नेट इफेक्ट अगर पॉजिटिव होता है यानी कि प्रॉफिट होता है तो इसके लिए होगा entry gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account. अगर निगेटिव इफेक्ट आता है तो तो sacrificing partners capital account D R to gaining partners capital या करंट अकाउंट। तो केस टू के लिए यही दो एंट्री होगा। इन्हीं दो एंट्री के थ्रू इस स्थिति को कंप्लीट किया जाएगा। तो आइए एक क्वेश्चन को भी सोल्व करके देखते हैं। क्वेश्चन है, एक्स वाई तथा जेड एक फर्म में साझेदार हैं जो लाभों को पाँच अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में बांटते हैं। इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस को उनकी स्थिति विवरण ने सामान्य संचय में साठ हज़ार के शेष दर्शाए। सामान्य संचय में साठ हज़ार के शेष दर्शाए। एक चार उन्नीस से वे लाभों को समान अनुपात में बांटेंगे। उपर्युक्त व्यवस्था को प्रभावी बनाने के लिए आवश्यक जनरल प्रविष्टि कीजिए।
कीजिए यदि एक्स वाई तथा जेड ने समान संचय खाता को बंद न करने का निश्चय किया हो। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ लिखा हुआ है, यदि एक्स वाई तथा जेड ने समान संचय खाता को बंद न करने का निश्चय किया हो। अगर यहीं तक क्वेश्चन रहता प्रभावी बनाने के लिए आवश्यक जनरल प्रविष्टि कीजिए तो साठ हज़ार को ओल्ड पार्टनर में ओल्ड रेशियो में बांट देते, लेकिन क्वेश्चन में क्या कह दिया, यदि एक्स वाई तथा जेड के समान संचय खाता को बंद न करने का निश्चय किया हो, एक्स वाई तथा जेड ने समान संचय खाता को बंद न करने का निश्चय किया हो। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करके। तो सबसे पहले सबसे पहले क्या करना है, तो सेक्रीफाइस और गेन निकालना है, सेक्रीफाइस और गेन निकालना है सबसे पहले। तो old profit sharing ratio of X Y and Z कितना दिया हुआ है, पाँच अनुपात दो अनुपात तीन। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, पाँच दो सात तीन दस, पाँच बट्टा दस, दो बट्टा दस, तीन बट्टा दस। New profit sharing ratio of X Y and Z क्या, तो निश्चित रूप से वो <clears throat> समान संचय साठ दर्शाए एक चार उन्नीस सौ लाभों को समान अनुपात में, यानी कि न्यू रेशियो हो गया एक अनुपात एक अनुपात एक, यानी कि एक बट्टा तीन, एक बट्टा तीन, एक बट्टा तीन। तो सेक्रीफाइस रेशियो बराबर ओल्ड माइनस न्यू, इस फॉर्मूला को हम लगाते हैं तो एक्स सेक्रीफाइस या गेन बराबर पाँच बट्टा दस माइनस एक बट्टा तीन, दस तीन का एलसीएम हो गया तीस, पाँच तिया पंद्रह घटे दस, यानी कि पाँच बट्टा तीस। सेक्रीफाइस का फॉर्मूला लगाए और पॉजिटिव रिजल्ट है इसलिए एक्स ने सेक्रीफाइस किया, वाई सेक्रीफाइस या गेन, तो वाई का हो गया ओल्ड दो बट्टा दस माइनस एक बट्टा तीन, तीस हो गया एलसीएम, तीन दूना छः घटे दस, यानी कि माइनस चार बट्टा थर्टी, निगेटिव आ गया इसीलिए उन्होंने गेन किया। जेड्स सेक्रीफाइस या गेन, जेड सेक्रीफाइस या गेन हो जाएगा कितना, तीन बट्टा दस माइनस एक बट्टा तीन, यानी कि तीस हो गया एलसीएम, नौ घटे दस यानी कि माइनस एक बट्टा तीस यानी कि गेन। तो एक्स सेक्रीफाइस किया पाँच बट्टा तीस और वाई और जेड गेन किया है, वाई ने गेन किया है चार बट्टा तीस और जेड ने गेन किया है एक बट्टा तीस। तो अब इस स्थिति में अब क्या करेंगे, तो एक्स को यहाँ पे लॉस हो रहा है क्योंकि उन्होंने पाँच बटा तीस हिस्सा अपना सेक्रीफाइस किया है, वाई और जेड यहाँ पे गेन किया है, इसे लाभ हो रहा है। तो अब खाता नहीं बंद करने की स्थिति में अब क्या होगा, तो जो भी जनरल रिजर्व होगा, पीएल होगा, जितना जनरल रिजर्व मान के चलिए दस हज़ार है, पीएल पाँच हज़ार है, दस पाँच पंद्रह हज़ार, दोनों को ऐड कर लेंगे पंद्रह हज़ार होगा। पंद्रह हज़ार में पाँच बट्टा तीस निकालेंगे, पंद्रह हज़ार का पाँच बट्टा तीस निकालेंगे, उतना एक्स को चाहिए किससे, वाई और जेड से, किस अनुपात में, तो वाई और जेड का गेन है चार अनुपात एक, तो चार एक में वाई और जेड देगा एक्स को। यहाँ पे सिर्फ एक ही चीज़ का उल्लेख दिए किया हुआ है इस क्वेश्चन में, सिर्फ एक ही चीज़ का उल्लेख किया है, साठ हजार का शेष दर्शाए सामान्य संचय। तो साठ हजार में एक्स का शेयर निकालते हैं, साठ हजार में एक्स का शेयर, तो X, X share in general reserve कितना हो गया, साठ हजार का पाँच बट्टा तीस, तीस दूनी साठ, दो हजार पंचे दस हजार, यानी कि एक्स को दस हजार चाहिए, एक्स को दस हजार चाहिए। वाई कितना देगा, तो वाई देगा चार बट्टा तीस और जेड देगा एक बट्टा तीस। X share in general, X का हिस्सा हुआ जनरल रिजर्व में दस हज़ार, यानी कि यह दस हज़ार राशि वाई और जेड जो गेनिंग पार्टनर है उनके द्वारा दिया जाएगा। तो गेनिंग रेशियो देख लेते हैं कितना हुआ। तो gaining ratio of Y and Z, Y और जेड का गेनिंग रेशियो हो गया, वाई ने गेन किया है चार बट्टा तीस और जेड ने गेन किया है एक बट्टा तीस, तो चार बट्टा तीस और एक बट्टा तीस हो गया फोर इज टू वन, ये हो गया गेनिंग रेशियो। यानी कि इस अनुपात में वाई और जेड एक्स को देगा दस हज़ार रुपया, दोनों मिला के इन दोनों इन दोनों रेशियो में चार एक के अनुपात में दस हज़ार रुपया देगा। तो Y will give, Y will give, Y will give, Y कितना देगा, दस हज़ार का चार बट्टा पाँच, दस हज़ार का चार बट्टा पाँच हो गया, पाँच दूना दस, दो चौका आठ, आठ हज़ार। और जेड विल गिव, जेड देगा दस हज़ार का एक बटा पाँच दो हज़ार। एक तरीका तो ये है, एक दूसरा तरीका भी है, साठ हज़ार का ही चार बट्टा तीस निकालेंगे, साठ हज़ार का ही चार बट्टा तीस निकालेंगे वो भी आठ ही हज़ार होगा, और एक बट्टा तीस निकालेंगे वो भी दो हज़ार होगा। तो यानी कि गेनिंग रेशियो में उस डिवाइड कर देंगे, यानी कि गेनिंग रेशियो चार एक हुआ, चार एक में दस हज़ार का डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। नहीं, दूसरा तरीका है जो चार बट्टा तीस निकाल लेंगे साठ हज़ार का, साठ हज़ार का चार बट्टा तीस निकालेंगे, गेन कितना किया है चार बट्टा तीस, साठ हज़ार का चार बट्टा तीस देगा वाई और साठ हज़ार का एक बट्टा तीस देगा जेड। नहीं, अगर रेशियो में निकाल लेंगे फोर टू वन में तो दस हज़ार, यानी कि दस हज़ार एक्स को चाहिए वाई और जेड से चार अनुपात एक में। अब आइए देखते हैं जनरल प्रविष्टि क्या होगा। तो जनरल प्रविष्टि होता है gaining partners capital account D R, gaining partners capital account D R, तो Y's capital account D R, तो वाई देगा आठ हज़ार तो वाई में अमाउंट हो जाएगा आठ हज़ार, और जेड देगा दो हज़ार तो Z capital account D R दो हज़ार टू एक्स कैपिटल अकाउंट कितना दस हज़ार, यानी कि वाई और जेड के द्वारा एक्स को दस हज़ार दिया गया, यानी कि Y capital account D R आठ हज़ार, Z capital account D R दो हज़ार, टू एक्स कैपिटल अकाउंट दस हज़ार। नरेशन होगा इसका, विंग होगा proportionate share of general reserve adjusted between existing partner, यानी कि वर्तमान साझेदारों के बीच में जनरल रिजर्व को क्या किया गया, एडजस्ट किया गया, अनुपातिक, प्रोपोर्शनेट यानी कि अनुपातिक, यानी कि जिस अनुपात में सेक्रीफाइस और गेन हुआ उसी अनुपात में जनरल रिजर्व को एडजस्ट कर दिया गया। अब देखिए इस क्वेश्चन में सिर्फ जनरल रिजर्व था, लेकिन अगर किसी क्वेश्चन में जनरल रिजर्व भी दे दिया रहेगा, जनरल रिजर्व पीएल भी दे दिया रहेगा, मान के चलिए प्रॉफिट लेते हैं, तो क्या करेंगे, तो इन दोनों को ऐड कर लेंगे, जो अमाउंट आएगा वही होगा नेट इफेक्ट, वही अमाउंट क्या होगा नेट इफेक्ट। अगर किसी में जनरल रिजर्व दिया रहेगा और पीएल दिया रहेगा लॉस, पीएल दिया रहेगा लॉस, इस स्थिति में क्या करेंगे तो जनरल रिजर्व में से लॉस को घटा देंगे, तो इस कंडीशन में प्रॉफिट भी हो सकता है और लॉस भी हो सकता है, वही होगा उसका नेट इफेक्ट। अगर रिवैल्यूएशन दिया रहेगा उसका लॉस प्रॉफिट तो एडजस्ट करके नेट इफेक्ट निकाला जाता है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।